Subscribe कीजिए Tech Indian यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस हिंदी में देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं Tech Indian यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मेरे सामने है Samsung Galaxy J7 Prime और आज हम इस फ़ोन की आपको Negative Points बताने वाले हैं, यानी कि कुछ कमियां जो कि इस फ़ोन में इस प्राइस रेंज में सैमसंग ने छोड़ दी हैं और कुछ फीचर्स जो इस फ़ोन में होने चाहिए थे वो नहीं हैं। तो क्या-क्या कमियां हैं बेसिकली इस फ़ोन में, वो आज मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप Samsung Galaxy J7 Prime के फ़ोन में इंटरेस्टिंग हो तभी इस वीडियो को देखें। आप इस वीडियो को पूरा देखें, इससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी कि आपको कोई सा भी फ़ोन लेना होगा तो आप उसके फीचर्स की जो कमियां हैं और उसकी अच्छाइयां हैं उनमें डिफरेंस निकाल पाएंगे। और ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको इस प्राइस रेंज में कैसे कैसे फीचर्स फ़ोन में देखने को मिलने चाहिए। और अगर इस प्राइस रेंज के हिसाब से उस स्मार्टफोन में वो फीचर्स नहीं हैं जो आप चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा चॉइस देख करके ही बनानी होगी। दोस्तों, वैसे तो मैंने इस फ़ोन को काफ़ी यूज़ किया है और मुझे इस फ़ोन से कोई शिकायत है नहीं, लेकिन मुझे सैमसंग कंपनी से शिकायत है कि उन्होंने इस फ़ोन में वो फीचर्स क्यों नहीं दिए जो कि देने चाहिए थे। तो आज वही मिसिंग फीचर्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो पहला जो Negative पॉइंट मेरे को नज़र में आया इस फ़ोन में, वो आया इसकी डिस्प्ले। दोस्तों, इसमें वैसे तो फुल एच डी डिस्प्ले दिया गया है टेन एटी पी का, लेकिन ये एक टी एफ टी डिस्प्ले है। तो मैं आपको बता दूं कि इससे पहले जो वर्जन आया था सैमसंग गैलेक्सी जे सेवन दो हज़ार सोलह और दो हज़ार पंद्रह, उसमें सैमसंग ने सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया था, जो कि एक टी एफ टी डिस्प्ले से काफ़ी बेहतर क्वालिटी का होता है। तो सैमसंग ने क्यों नहीं दिया इस फ़ोन में एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले, मुझे समझ में नहीं आता। दोस्तों, बात करें अगर दूसरी कमी की, तो दूसरी कमी इस फ़ोन में ये मुझे नज़र में आई कि यहाँ पे फ्रंट में फ्लैश नहीं दिया गया है। जी हाँ, जो सैमसंग गैलेक्सी जे सेवन दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सोलह का मॉडल था उसमें फ्रंट फ्लैश दिया था। j7 prime में फ्रंट फ्लैश नहीं दिया है, सेल्फी फ्लैश। तो ये एक कमी है जिसे कि आप अंधेरे में सेल्फी नहीं ले सकते हैं। तो I think इस प्राइस में आपको फ्रंट फ्लैश ज़रूर देना चाहिए था, क्योंकि ये फ़ोन सोलह सत्रह हज़ार रुपये में सैमसंग ने बेचा है और आज भी ये फ़ोन की कीमत पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये है। दोस्तों, तीसरी कमी की बात करें तो यहाँ पर इस फ़ोन में सैमसंग ने गायरो सेंसर नहीं दिया है, तो आप इसमें 360 डिग्री वीडियोस का मजा नहीं ले सकते हैं वीआर हेडसेट लगा के। जी हाँ, गायरो सेंसर मिसिंग होने की वजह से आप इस फ़ोन को वीआर हेडसेट में यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप इस फ़ोन में 360 डिग्री वीडियो देखते हैं तो आपको जो नेविगेशन करना होता है वो आपको स्क्रीन से ही करना होता है। चौथी कमी की बात करूँ तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Samsung Galaxy J7 Prime के दो मॉडल्स हैं, एक है सोलह जी बी का वेरिएंट जो कि ये मॉडल है और एक है बत्तीस जी बी का वेरिएंट।
अब फ़िलहाल बत्तीस जी बी का वेरिएंट ही आ रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ी कमी है कि सैमसंग ने सोलह हज़ार सत्रह हज़ार रुपये की रेंज में आपको मेमोरी जो दी है वो बहुत ही कम दी है। सोलह जी बी में से आप बारह जी बी ही यूज़ कर सकते हैं और बाकी के जो फ़ोन हैं आपको मार्केट में इससे भी कम प्राइस में मिल जाएंगे, उसमें आपको थर्टी टू जी बी या फिर सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज आराम से मिल जाती है। तो यहाँ पर ये भी एक बहुत बड़ी कमी है। बात करें अगर अगली कमी की तो यहाँ पर एक और कमी नज़र में आती है कि यहाँ पर Samsung Galaxy J7 Prime में आपको दी गई है तीन जी बी की रैम। वैसे तो तीन जी बी की रैम इस फ़ोन के प्रोसेसर के हिसाब से ठीक है, लेकिन आपको इस प्राइस में और जो दूसरे अल्टरनेटिव्स फ़ोन हैं उनमें आपको चार जी बी रैम भी मिल जाती है। तो इस कंपटीशन में सैमसंग इस प्राइस में अगर तीन जी बी रैम आपको ऑफर कर रहा है तो मेरे हिसाब से वो भी एक इसका Negative Point है और ये भी बहुत बड़ी कमी है। अगली कमी की बात करूं तो यहाँ पे जो बैक कैमरा दिया गया है वो 16 मेगापिक्सल का ठीक ठाक है, लेकिन आज है सेल्फी का ज़माना और सेल्फी के इस ज़माने में जहाँ पर सभी फ़ोनों में फ्रंट में आपको काफ़ी अच्छा कैमरा देखने को मिलता है, तो यहाँ पर Samsung Galaxy J7 Prime में दिया गया है 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। तो यहाँ पर ये भी एक बहुत बड़ी कमी है। आजकल तो 16 मेगापिक्सल और 20 मेगापिक्सल के कैमरे आ रहे हैं फ़ोनों में, लेकिन सैमसंग अभी भी 15 से 16 हज़ार रुपये के रेंज में आपको उतने अच्छे कैमराज नहीं प्रोवाइड कर रहा है। अगले पॉइंट की बात करें जो कि इसमें Negative Point है, वो यहाँ पर है कि एम्बिएंट सेंसर मिसिंग है। जी हाँ दोस्तों, सैमसंग ने इस फ़ोन में एम्बिएंट सेंसर नहीं दिया है, जिससे कि आपको ये जो ब्राइटनेस की लाइट है उसको ऑटो एडजस्ट नहीं कर सकते हैं आप, आपको इसको मैनुअली हर जगह पे एडजस्ट करना पड़ता है। अगर एम्बिएंट सेंसर इसमें रहता तो ये आपकी जो लाइट है बैकग्राउंड की वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होती रहती। तो यहाँ पर इस प्राइस रेंज में ये सेंसर भी मिसिंग होना एक बहुत बड़ी कमी है। अगली जो कमी मुझे नज़र में आती है इस फ़ोन में सबसे बड़ी, वो आती है कि यहाँ पे जो रिसेंट की है और जो बैक की है इसमें जो है वो एलईडी नहीं जलती है पीछे, यानी कि अगर आप अपना फ़ोन अंधेरे में यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम होती है कई बार इन कीज़ को एडजस्ट करने में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर इस पे लाइट ना पड़ रही हो उस एंगल से तो ये रिफ्लेक्शन में नहीं दिखते हैं और यहाँ पे आपको ढूंढना पड़ता है कि आपकी रिसेंट की कहाँ है और बैक की कहाँ पर है। बैक एलईडी लाइट्स नहीं दिए हैं और ये फ़ोन जब आप होम की प्रेस करते हैं तो कोई भी आपको फीडबैक नहीं देता है, कोई वाइब्रेशन नहीं होता है इसमें। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई मैग्नेटिक सेंसर नहीं दिया गया है, जिसकी वजह से आप कंपास यूज़ नहीं कर सकते हैं और उसमें जो नेविगेशन में आपको प्रॉब्लम होती है गूगल मैप्स में, वो आप उतने अच्छे तरीके से नहीं कर सकते हैं। तो इस प्राइस रेंज में मैग्नेटिक सेंसर भी नहीं दिया है, कंपास आपको नहीं दिया गया इस फ़ोन में, तो ये भी एक बहुत बड़ी ड्रॉबैक है इस फ़ोन की। और ये फ़ोन अभी भी मार्शमेलो पे चल रहा है, तो इसमें नोगट का अपडेट भी अभी तक सैमसंग ने नहीं दिया है।
और यहाँ पर एक और कमी नज़र में आती है कि यहाँ पर सैमसंग ने इस प्राइस रेंज में I R blaster भी नहीं दिया है और ना ही इंफ्रारेड दिया है। तो इस कमी की वजह से आप इस फ़ोन को रिमोट की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। जैसे कि आपको दूसरे फ़ोनों में I R blaster या फिर इंफ्रारेड मिल जाता है तो आप अपने फ़ोन को टीवी का या फिर एसी का या फिर किसी भी गैजेट का रिमोट कंट्रोल बना सकते हैं। लेकिन इस फ़ोन में ये कमी है कि आप इसमें ये फीचर यूज़ नहीं कर सकते हैं। आखिरी कमी जो यहाँ पर इस फ़ोन में नज़र में आती है वो है यहाँ पे कि आपको यहाँ पे फास्ट चार्जिंग की फैसिलिटी नहीं मिलती है। बैटरी तो इस फ़ोन की काफ़ी ठीक ठाक है तैंतीस सौ एम एच की, लेकिन यहाँ पे आपको सैमसंग ने फास्ट चार्जिंग नहीं दिया है, तो ये भी एक ड्रॉबैक है या फिर मैं कहूँ एक Negative Point है इस प्राइस रेंज में ये सब फैसिलिटीज़ ना देना। जबकि आपको इससे सस्ते दस बारह हज़ार रुपये की रेंज में फ़ोन्स हैं उनमें ये सारी फैसिलिटीज़ देखने को मिल जाती हैं। लेकिन बस यही बात आती है कि सैमसंग एक बड़ा ब्रांड है और उसी ब्रांड को लोग खरीदना चाहते हैं, तो सैमसंग अभी भी इस प्राइस में ये सब चीज़ें नहीं दे रहा है। तो दोस्तों ये था एक वीडियो जिससे कि आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए कि Samsung Galaxy J7 Prime में कौन-कौन सी कमियां हैं और या फिर किसी भी स्मार्टफोन को खरीदने से पहले आपको कौन-कौन से पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपका कोई सुझाव या फिर कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछना मत भूलिएगा, मैं आपको आपका जवाब दे दूंगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।